बीते 24 दिनों से क्षतिग्रस्त अंडरब्रिज मानो दुर्दशा की कहानी स्वयं कह रहा हो। भारी वाहन कंटेनर से टूटा ब्रिज का स्ट्रक्चर बेतरतीबी से सड़क पर यूँ ही पड़ा है, जिसकी वजह से आवाजाही करने वालों को खासा दिक्कतों का सामना करते देखे जा रहा है। नेहरू नगर से टाउनशिप पहुँच मार्ग के लिए निर्मित नेहरू नगर अंडरब्रिज निर्माण के बाद से ही सुर्खियों में रहा है। कभी पानी भरने की समस्या तो कभी संधारण कार्य चल रहा है, इसकी प्रक्रिया को लेकर समस्या तो कभी दुर्घटनाएँ। जी हाँ, अब एक बार फिर नेहरू नगर अंडरब्रिज लापरवाहियों की भेंट चढ़ रहा है और इसका खामियाजा इसका उपयोग करने वाले, आवाजाही करने वाले लोगों को पड़ रहा है। बता दें, बीती 30 जुलाई की मध्य रात्रि एक कंटेनर तेज गति से ब्रिज के अंदर प्रवेश करता है और बुरी तरह से ब्रिज को क्षतिग्रस्त कर डालता है। नतीजतन अगले ही दिन से आवागमन प्रभावित हो जाता है और आज पूरे लगभग 24 से 25 दिन होने वाले हैं और कई लोग यहाँ से गुजरते देखे भी जाते हैं और गुजरने के चक्कर में यहाँ से लोग कई बार दुर्घटनाओं के शिकार भी हो रहे हैं। कारण है बेतरतीबी से पड़ा हुआ लोहे का ये स्ट्रक्चर। इस अव्यवस्थित पड़े स्ट्रक्चर से कई वाहन क्षतिग्रस्त हो चुके हैं और कई चार पहिया वाहन भी बीचों बीच आकर फंस चुके हैं। बावजूद इसके स्थिति अभी भी जैसी की तैसी ही है। 24 दिन पहले भी क्षतिग्रस्त अंडरब्रिज में डिवाइडर के साथ सड़क घेरता लोहे का स्ट्रक्चर फ्रेम यूँ ही पड़ा हुआ है। साथ ही एक विशाल एंगल हवा में झूलता नजर आ रहा है, मानो बस गिरने की बाट जो रहा हो। पर इन सब अवस्थाओं के बीच लोग यहाँ से आवाजाही करना नहीं छोड़ रहे हैं, क्योंकि पटरी पार रहने वाले लोगों को इस अंडरब्रिज का ही सहारा लेना पड़ता है। ऐसे कई स्कूली बच्चे हैं जो पटरी पार से टाउनशिप की ओर स्कूल जाते हैं। बीएसपी में संयंत्र कर्मी भी कई ऐसे हैं जो पटरी पार रहते हैं और उन्हें आने जाने के लिए इस ब्रिज का ही सहारा लेना पड़ता है। ऐसे में बेतरतीबी से पड़ा ये लोहे का एंगल स्ट्रक्चर लोगों को खासा प्रभावित कर रहा है। लोगों के वाहन भी यहाँ पर कई बार गिरते देखे जा रहे हैं। वहीं ब्रिज की शुरुआत में और अंत में बैरिकेडिंग न होना भी चार पहिया वाहनों को परेशान कर रहा है, क्योंकि कई चार पहिया वाहन चालक अज्ञानतावश ब्रिज के अंदर तो प्रवेश कर लेते हैं, लेकिन जब देखते हैं कि एक लोहे के पड़े स्ट्रक्चर को देख वे वापस लौटने पर मजबूर हो जाते हैं। हालाँकि निगम प्रबंधन ने रेलवे को इस बात से अवगत करा दिया है, लेकिन अभी तक मूक बना रेलवे प्रबंधन जाने कब इसकी सुध लेता है और व्यवस्थाओं को दुरुस्त करता है, क्योंकि समय की और लोगों की मांग इस अंडरब्रिज की है, क्योंकि आवाजाही करने के लिए एकमात्र पटरी पार से इस पार आने वालों को एक इसी ब्रिज का ज़्यादा सहारा लेना होता है।
देखना होगा रेलवे प्रबंधन कब तक इसकी सुध लेता है। ACN news के लिए शाहीन खान की।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह एक लोहे का जो एंगल है बीच अंडर ब्रिज के नीचे ऐसा पड़ा बेतरतीबी से पड़ा हुआ है कि यहाँ से टू व्हीलर फोर व्हीलर जाना दुश्वार है। टू व्हीलर के तो देख ही रहे हैं आप कि किस तरह से बाधा दौड़ की तरह, दुविधा दौड़ की तरह यहाँ से गुजर रही है, क्योंकि उनको वैशाली नगर क्षेत्र नेहरू नगर से जो एक एरिया यही मेन कहलाता है, जो टाउनशिप के bhilai स्टील प्लांट में जो कार्यरत कर्मी हैं वो ज़्यादातर इन्हीं इसी मार्ग का इस्तेमाल करते हैं। और लगभग एक महीना पहले से इस जो है इस पुल को क्षतिग्रस्त किया था एक फोर व्हीलर बड़े, लेकिन उसके बाद में जो यहाँ पर व्यवस्था की गई है, आप देख सकते हैं किस तरह से कि एक एंगल, काफ़ी भारी एंगल बीचों बीच ऐसा पड़ा है कि इसको देखना, इसकी सुध लेने वाला कोई नहीं है। हालांकि प्रमुखता से इस बात को उठाया गया है, यातायात विभाग की तरफ से स्टॉपर लगवाए गए थे, लेकिन वो उसका हल वो नहीं है। इसका हल है इस एंगल को अगर हटा करके तरीके से रख भी दिया जाए तो शायद किसी हद तक के आवागमन सुचारू हो सकता है। फिर संधारण जब होता होगा जब हो जाए, लेकिन उसके पहले इस व्यवस्था को यहाँ पर बेहतर करने की आवश्यकता है, ताकि जो आवागमन फोर व्हीलर टू व्हीलर के लिए है, जो बीएसपी कर्मी है, जो कर्मी है और जो जो बीएसपी कर्मी है, इसके अलावा जो टाउनशिप से नेहरू नगर जाना चाहते हैं और ग्रैंड होटल भी सामने में है, यहाँ पर भी लोगों का आना जाना लगा रहता है। ऐसे में इस तरह का पुल का क्षतिग्रस्त होना, एक महीने से इसकी ओर ध्यान ना देना, ये कहीं ना कहीं सवालिया निशान खड़ा करता है। तो ज़रूरत है कि व्यवस्था में सुधार किया जाए और आवागमन के लिए इसको खोल दिया जाए और व्यवस्था सुधारते हुए इस लोहे के भारी एंगल्स को दुरुस्त स्थान पर रख दिया जाए। हालांकि एक लाल कपड़ा लगाकर यहाँ पर लोगों को बता दिया गया है कि लोहे का एंगल है, यहाँ से जाना नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी ये इसका हल नहीं है। आपको बार-बार बताया जा रहा है, दिखाया जा रहा है, बावजूद इसके समस्या जस की तस पड़ी हुई है।